नमस्कार, आप देख रहे हैं सेहतमंद नुस्खे। मैं हूं आपके साथ सुमन आर नेगी। दोस्तों, हमारी पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था नींबू के छिलके कितने फायदेमंद हैं। साथ ही आपने जाना जामुन की गुठलियाँ जिसे हम वेस्ट समझकर फेंक देते हैं वो भी हमारी सेहत के लिए कितनी फायदेमंद है। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि ऐसे और भी बहुत से फल सब्जियां हैं जिनके छिलके बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होते हैं और आज हम इस वीडियो में एक ऐसे ही फल की बात करने वाले हैं जो बहुत हेल्दी है। हर डॉक्टर इसे खाने की सलाह देता है। अगर आपके शरीर में खून की कमी है तो उस कमी को ये दूर करता है, कमज़ोरी को दूर करता है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं अनार की। लेकिन इस वीडियो में हम अनार के हेल्दी दानों की नहीं बल्कि अनार के छिलकों की बात करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो उसे अभी ही subscribe करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि जब भी ऐसी कोई नई वीडियो आए तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिले सिर्फ और सिर्फ एक क्लिक पर। आमतौर पर हम अनार खाने के बाद उसके जो छिलके होते हैं उसे वेस्ट समझकर फेंक देते हैं, लेकिन ये छिलके बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद हैं। कई बीमारियों में ये छिलके आपकी सेहत को फ़ायदा पहुंचाते हैं। यहाँ तक कि झुर्रियाँ, मुहासे, पिंपल से अगर आपको छुटकारा पाना है, उसमें राहत चाहिए तो उसमें भी ये छिलके आपकी मदद करते हैं। एक रिसर्च के अनुसार अनार के छिलके में मेथनॉल अर्क में एंटीऑक्सीडेंट के गुण होते हैं जो बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करता है। इससे आपको दिल संबंधी परेशानियां नहीं होती। अनार के छिलकों में पॉलीफेनोलिक फ्लेवोनॉइड्स पाए जाते हैं जिसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण होते हैं। इसकी वजह से मुंह में फैले कीटाणुओं को खत्म करने में मदद मिलती है। अगर आपके मुंह से दुर्गंध आती है, दुर्गंध आने की परेशानी है तो अनार के छिलके का इस्तेमाल आप माउथ फ्रेशनर की तरह कर सकते हैं। जिन महिलाओं को अनियमित पीरियड्स की समस्या रहती है उन्हें इस समय में बहुत अधिक पेट दर्द होता है। इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए अनार के छिलकों के पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आप अनार के छिलके का इस्तेमाल बवासीर, सर्दी जुकाम और खांसी से राहत पाने के लिए भी कर सकते हैं। आप अनार के छिलकों का इस्तेमाल झुर्रियों और फाइन लाइंस की समस्या को दूर करने के लिए भी कर सकते हैं। इसके लिए आप अनार के छिलकों का जो पाउडर होता है उसका इस्तेमाल गुलाब जल के साथ करें। आपको जानकर हैरानी होगी कि अनार के ये छिलके सनस्क्रीन की तरह भी काम करते हैं। जी हाँ, ये आपको सन से होने वाली टैनिंग से भी बचाते हैं, टैनिंग को भी दूर करते हैं। वहीं अगर आपको बार-बार पेशाब आने की समस्या है या यूरिनरी ट्रैक्ट संक्रमण आपको हो गया है यानी कि यूटीआई, तो उस परेशानी में भी ये आपकी मदद करता है। दरअसल ये संक्रमण ई कोली नामक बैक्टीरिया के कारण होता है। यूटीआई से ग्रसित व्यक्ति को अनार के छिलके का उपयोग करने से आराम मिल सकता है। दरअसल अनार के छिलकों में एंटी माइक्रोबियल, बैक्टीरियोस्टेटिक और एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं जो ई कोली को खत्म करते हैं और दोबारा पनपने से रोकते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि अनार के छिलकों में अनार के दाने के मुकाबले ज़्यादा विटामिन सी होता है। ऐसे में ये एक तरह से एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है। विटामिन सी शरीर के घाव को भरने में मदद करता है और साथ ही शरीर में आयरन के अवशोषण यानी कि उसे एब्जॉर्ब करने में भी मदद करता है। इसके अलावा ये आपको संक्रमण से बचाता है और हड्डियों और कनेक्टिंग टिश्यू को स्वस्थ रखने में भी मदद करता है। दोस्तों, ये तो हमने आपको बताया कि अनार के छिलके माउथ फ्रेशनर की तरह काम करते हैं, यानी कि अगर आपके मुंह से दुर्गंध आती है तो उस परेशानी को दूर करने के लिए आप अनार के छिलकों का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही अगर दांत में सेंसिटिविटी हो रही है तो उसे भी अनार के छिलके दूर करते हैं। कैसे, जानिए Hakim Suleman Khan साहब से।
देखिए, जो अनार आप खाते हैं तो छिलका फेंक देते हैं, ये छिलका फेंकना नहीं है बल्कि इसका पाउडर या मंजन बना लीजिए और इससे फिर आप दांत मांजिए, तो ये आपके दांतों के लिए, उसकी मसूड़ों की मजबूती के लिए और गैप के लिए बहुत अच्छा नुस्खा है। अनार लाइए, छिलके आप ले लीजिए और उसका जो जूस है वो दूसरे घर वालों को पिलाइए और आप मेरे ख्याल से आधा किलो भी ले लेंगे तो उसमें इतना मंजन बन जाए कि आपको कई महीने चल सके।
दोस्तों, आज इस वीडियो में हमने बात की अनार के छिलकों की। उम्मीद करते हैं अब आप जान गए होंगे कि अनार के दानों की तरह ये छिलके भी कितने फायदेमंद हैं। आज इस वीडियो में इतना ही। अगर आप हमसे कुछ और भी जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर बता सकते हैं। खुश रहें, तंदुरुस्त रहें। नमस्कार।